आसानी से मिल जाता है और सील्स इसी समय प्रज्णन करती हैं क्रेट वाइट शार्क का हमला महज एक सेकंड में खत्म हो जाता है इसे 40 गुना धीमा करके देखने पर पता चलता है कि ये जबरदस्ट शिकारी कितनी ताकतवर है और ये कैसे शिकार करती है अचाना किया हमला चूप जाए तो ये शिकार का पीछा करती है शार्क सीधे तैरने में ज़्यादा तेज है लेकिन ये सील की तरह तेजी से मुड़ नहीं सकती ये फुर्ती और ताकत का मकाबला है शार्क सील का तेजी से मुड़ नहीं सकती है सीलों का प्रजनन खत्म होने के बाद ग्रेट वाइट शार्क्स यहां से चली जाती है अब ये साफ होता जा रहा है कि ग्रेट वाइट शार्क्स